Hi everyone, welcome to Unacademy. मैं हूं आपकी paper 2 education faculty Jyoti Kundu और जैसा कि आप सब जानते हो, आप लोगों की फॉर्म फिलिंग शुरू हो चुकी है <laughs> ट्वेंटी ऑफ अप्रैल से। अब आप लोगों के पास एक महीने का लगभग टाइम है जब आप जून 2024 के लिए अगर अपना ugc net का अटेम्प्ट देना चाहते हो तो उसके लिए फॉर्म फिलिंग की डेट्स आ चुकी हैं। पूरा प्रोसीजर पूरा यहाँ पर आप देख सकते हो, पूरा प्रोस्पेक्टस आपके सामने शेयर कर दिया गया है। काफ़ी सारे जो डाउट्स होते हैं स्टूडेंट्स के वो भी यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश करी गई है। और क्योंकि अब फॉर्म फिलिंग शुरू हो चुकी है तो एक बार ये जब फॉर्म सामने आ जाता है तो स्टूडेंट्स को लगता है कि हाँ, अब ये हमारे पास लास्ट के कुछ दिन रहते हैं, लास्ट का कुछ मौका है हमारे पास जब हम अपनी तैयारी करके अच्छे से अपना एग्जामिनेशन क्लियर कर सकते हैं। सो ऑलमोस्ट लगभग दो महीने अब आप लोगों के पास हैं। April is about to end, फिर उसके बाद मई और फिर टेंथ ऑफ जून से तो जो अभी तक टेंटेटिव डेट्स अनाउंस करी गई थी तो टेंथ ऑफ जून से आप लोगों के एग्जामिनेशन शुरू हो जाएंगे। तो अगर आप पेपर 2 एजुकेशन की तैयारी कर रहे हो तो ये लास्ट दो महीने में आपको किस चीज़ का ध्यान देना है, कैसे अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करनी है, ये मैं आज के session में आप सबके साथ इस क्विक वीडियो में आप सबके साथ डिस्कस करूंगी। देखिए, सबसे पहले तो क्योंकि अब हमारे पास लिमिटेड टाइम रहता है तो अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जितने भी हमारे सेशंस होते हैं, सबसे पहले वीडियोस जिसमें मैं आप लोगों को बोलूँगी जो लाइव सेशंस हैं या फिर रिकॉर्डेड हैं, यानी कि आप लाइव नहीं देख पाए हो, आप इंश्योर करो कि जैसे भी टाइम निकाल कर, सुबह आपके पास टाइम है तो फिर सुबह या फिर शाम को, दोपहर में कोई और काम करते हुए आप ये इंश्योर करो कि आप ये वीडियो ज़रूर देखो। अब ये जो वीडियोस हैं ये आपको दो प्लेटफॉर्म पर मिलेंगी, या तो अनअकैडमी की ऐप पर मिलेगी या फिर तो आपको यूट्यूब वीडियोस मिलेंगी। इन दो प्लेटफॉर्म पर आपको लाइव और रिकॉर्डेड वीडियोस दोनों अवेलेबल हो जाएंगी।
अब ये वीडियोस आपको देखनी क्यों हैं? क्योंकि अब लास्ट का जो आपके पास मौका है, लगभग दो महीने का टाइम है, तो ऑफ कोर्स आप स्टार्टिंग से पूरा स्टार्ट नहीं कर सकते हो। आप ये नहीं सोच सकते हो कि मैं पेपर वन और पेपर टू दोनों को एक साथ लेकर चलूँगा या चलूँगी और मैं दो महीने में कंप्लीट टेन यूनिट्स पूरा थ्योरी कंप्लीट करके फिर पी वाई क्यूज़ फिर मॉक ये सब कुछ कर पाऊँगी। तो अभी के लिए आपको ये इंश्योर करना है कि जो भी हमारे सेशंस हो रहे हैं अब आज की डेट से, आप ये इंश्योर करो कि आप वो लाइव या फिर रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देखो, क्योंकि अब लास्ट के दो महीने में क्या होता है कि जब हम लोग भी session ले रहे होते हैं तो हम क्विक वे में बहुत सारे कंसेप्ट्स एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, तो आपको काफ़ी सारा कंटेंट, uh, काफ़ी सारा आपको अपने टॉपिक्स, सब टॉपिक से रिलेटेड मटेरियल मिल जाएगा फटाफट से इन वीडियोस में। इन वीडियोस की हेल्प से आप अपना रिविजन भी कर सकते हो और जो टॉपिक्स आपको डिफिकल्ट लगते हैं या आपने नहीं पढ़े हैं उनकी जानकारी भी आपको मिल जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकेंडली आपको ध्यान देना है कि इन वीडियोस की हेल्प से आप अपने शॉर्ट नोट्स बना लो, ज़्यादा नहीं, शॉर्ट नोट्स एकदम टू दी पॉइंट. और अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को है ना ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है, मैं सिर्फ रिवीजन के लिए देख रहा था या देख रही थी, तो कोई बात नहीं। बट अगर आपको कोई टॉपिक नया लगता है या फिर आपको लगता है कि हाँ ये टॉपिक मैंने नहीं पढ़ा था या फिर इसमें मेरे को डिफ़िकल्टी है, तो फिर उसके लिए आप शॉर्ट नोट ज़रूर बनाओ, क्योंकि ये आपको लास्ट में रिवीजन के लिए, एग्जामिनेशन से एक हफ्ता पहले, एग्जामिनेशन से एक दिन पहले, एग्जामिनेशन से एक घंटा पहले रिवीजन के लिए हेल्प करेंगे। ठीक है, तो शॉर्ट नोट्स आपको ज़रूर बनाने हैं। फिर उसके बाद अब क्योंकि हमारे पास ऐसा टाइम आ चुका है, यस, अब क्योंकि एकदम एंड मौका है, तो ऑफ कोर्स जो भी आप वीडियोस देखोगे, सेशंस देखोगे, चाहे अनअकैडमी ऐप पर वो फ्री सेशंस हो या फिर यूट्यूब पर हो, तो वहाँ पर हम पी वाई क्यूज़ और एम सी क्यूज़ करवा रहे होंगे आप लोगों को। तो आप पी वाई क्यूज़ और एम सी क्यूज़ आपको इस तरीके से प्रैक्टिस करने हैं कि आप देखो कि हर एक session में आपकी परफॉर्मेंस कैसी हो रही है। आपको ये पता हो कि अच्छा मैंने ये एक घंटे का session अटेंड किया है, तो इस एक घंटे के session में अगर हमने तीस क्वेश्चन किए हैं तो उस तीस में से मेरे पंद्रह सही थे, यानी कि पंद्रह बिना डिफिकल्टी के आपने इजीली अटेम्प्ट किए हैं। बाकी पंद्रह में ऑफ कोर्स आपको वीडियोस देखनी है, रिविजन करना है, नोट्स बनाना है, और फिर से जब उन क्वेश्चंस को आप अप्रोच करोगे तो आपको देखना है कि अच्छा वो चीज़ आपको समझ आ गई या नहीं आई। यहाँ पर जो पीवाईक्यूज और एमसीक्यूज आप करोगे तो ऑफ कोर्स अब देखो यहाँ पर क्या होता है कि आपका एक करेक्ट आंसर होता है, बाकी तीन आपके रॉन्ग आंसर्स होते हैं। तो जो रॉन्ग आंसर्स हैं क्या वो वैलिड ऑप्शंस हैं या नहीं हैं? कुछ कुछ ऑप्शंस आपको ऐसे मिलते हैं जो एकदम आउट ऑफ the context होते हैं, या फिर जो एक्चुअली में कोई रियल ऑप्शन होता ही नहीं है, just to divert you, just to confuse you, ऐसे ऑप्शंस दे दिए जाते हैं। बट जैसे कि अगर हमारे पास बाकी ऑप्शंस हैं जो आपके कंटेंट से ही, आपके टॉपिक से ही रिलेटेड है, तो उनका भी बैकग्राउंड एटलीस्ट आप लोगों को पता होना चाहिए कि अभी तो चलो हमारा ये आंसर है, बट अगर क्वेश्चन दूसरा होता तो क्या ये आंसर हो सकता था, या फिर ये आंसर हो सकता था, या फिर ये आंसर हो सकता था। ठीक है, तो आपको उनका भी बैकग्राउंड, उनकी भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अब वो चीज़ क्योंकि अब टाइम कम है तो आप सेपरेटली जाकर नहीं कर सकते हो। So at least with the help of PYQs and MCQs आप ये इंश्योर करो कि आप बाकी ऑप्शंस के बारे में भी थोड़ी थोड़ी नॉलेज प्राप्त करते रहो। फिर लास्टली हमारे पास आता है जो एकदम आपका लास्ट का मौका होगा, that will be your mock test. और वो आपको कब करना है? एकदम लास्ट में, एकदम लास्ट में, एकदम लास्ट यानी कि अभी जैसे हमारे पास टेंटेटिव डेट है टेंथ ऑफ जून, तो आप फर्स्ट ऑफ जून से अपने मॉक लगाना शुरू कर सकते हो। और ये मैं स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए बोल रही हूँ जो अभी अभी जागे हैं, अभी अभी जिनकी तैयारी शुरू हुई है उनके लिए। बाकी स्टूडेंट्स जो हमारे साथ बहुत टाइम से जुड़े हुए हैं, छः महीने से, आठ महीने से, एक साल से तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए तो समय शुरू हो चुका है मॉक लगाने का। बाकी स्टूडेंट्स जो अभी अभी तैयारी करनी जिन्होंने शुरू करी है, तो पहले ये तीन काम आप निपटाओ और फिर उसके बाद आपको मॉक की तरफ जाना है। लास्ट के दस दिनों में पहले आप ये इंश्योर करो कि आप ऑल्टरनेट डेज पर आ, सुबह नौ से बारह की शिफ्ट पर या फिर शाम को तीन से छः की शिफ्ट पर मॉक टेस्ट दे रहे हो, ताकि आप प्रिपेयर हो सको फॉर the examination, खुद को रेडी बना सको। जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपका मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जामिनेशन है या फिर इवनिंग शिफ्ट में है, तो उस हिसाब से आप अपने मॉक टेस्ट फिर उसी टाइम पर लगाओगे। जैसे कि अगर एजुकेशन के स्टूडेंट्स को पता चलता है कि हमारा examination let's say twelfth of June को है, ठीक है, और आपका एडमिट कार्ड आ गया फिफ्थ ऑफ जून को, अब स्टूडेंट्स को पता चलता है कि सिर्फ एक शिफ्ट में एग्जामिनेशन है, सुबह नौ से बारह की शिफ्ट है। तो अब ये जो आपके पास सात दिन रहते हैं, अब इन सात दिनों में आप सुबह नौ से बारह में ही अपना मॉक टेस्ट दोगे। आप बहुत ज़्यादा प्रिपेयर्ड हो जाते हो मॉक टेस्ट दे के सेम टाइम पर अपने एग्जामिनेशन के लिए। फिर जब आप एक्चुअली में एग्जामिनेशन देने जाओगे तो आप उतना नर्वस फील नहीं करोगे, आपको कॉन्फिडेंस होगा और प्लस आप अपना एग्जामिनेशन अच्छे से दे पाओगे। Time Management में भी आप मॉक टेस्ट से सीख जाते हो, ठीक है। तो ये स्पेसिफिकली ये जो स्ट्रैटेजी है मैंने आप सबके साथ शेयर करी है, ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अभी सिर्फ और सिर्फ लास्ट के दो महीने में अपनी तैयारी कर रहे हैं। बाकी स्टूडेंट्स जो काफ़ी टाइम से तैयारी करते हुए आ रहे हैं, तो आपके लिए सिंपल सा फंडा है कि आपको रिवीजन करते जाना है पेपर वन, पेपर टू जो आप ऑलरेडी कवर कर चुके हो। अब आपको वीकली बेसिस पर अपना कोई टाइम या डेट डिसाइड कर लेनी है कि हाँ हमें सैटरडे को या संडे को पेपर वन जितना हमने पढ़ा है वो रिवाइज करना है, या पेपर टू जितना पढ़ा है वो रिवाइज करना है। रिवाइज आप करते रहो, साथ साथ हमारे जो सेशंस हैं वो आप देखते रहो, मेरे साथ पेपर टू एजुकेशन की तैयारी करते रहो। जो भी मैं topics, important topics, P Y Qs, M C Qs आप लोगों को करवाऊंगी, अपनी परफॉर्मेंस चेक करते रहो, ठीक है। जो मिस्टेक होगी वो मिस्टेक नोट डाउन करके ऑफ कोर्स उसे रेक्टिफाई करो, अपने नोट्स में उन चीज़ों को, न्यू कंसेप्ट्स को ऐड करते रहो, एंड then अपने मॉक टेस्ट भी अब आप देना शुरू कर दो, ठीक है। यूजी एनटीए की साइट पर भी आप अपना एग्जामिनेशन मॉक टेस्ट दे सकते हो, तो वहाँ पर भी ऑप्शन है, उसके लिए भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है कि कैसे आप उस अपॉर्चुनिटी को अवेल कर सकते हो, तो आप वो वीडियो जाकर देख सकते हो। एंड उसके अलावा पर्टिकुलरली अगर हम बात करें यहाँ पर <clears throat> yes, दो महीने का ही टाइम रहता है, दो महीने में ही आप लोगों को अच्छे से तैयारी करनी है। तो अनअकैडमी का ये जो स्पेशल ऑफर है जो ट्वेंटी ऑफ अप्रैल तक था, उसे एक्सटेंड कर दिया गया है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल तक कि दो महीने का आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो at the price of two thousand twenty four, जो और कम हो जाता है अगर आप मेरा कोड ज्वाइन जे के यूज़ करोगे तो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो येस, दो महीने में अगर आपको अच्छे से तैयारी करनी है, एमसीक्यूज, पीवाईक्यूज, थ्योरी और हमारे जो पास्ट सेशंस रहे हैं, पास्ट बैचेस रहे हैं, उनकी भी आप रिकॉर्डेड सेशंस देख सकते हो। सो, अगर तैयारी अच्छे से करनी है, मूड बना लिया है, then yes, ये आपके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
So that was all for today. किसी को कोई डाउट हो, कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी हो, then please do comment and, uh, let me know कि क्या आपको प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म फिल आउट करते हुए या फिर कोई और डाउट है, then you can reach out to me. So that was all. Thank you so much. Bye bye, take care.